Hello and hello and welcome back to my channel <clears throat> Anurag law classes. हम पढ़ रहे थे DigitalMarketing एंड E-commerce और आज हमारा टॉपिक रहेगा E-commerce. अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो E-commerce जो होता है इसमें हम बाय करते हैं और सेल करते हैं गुड्स और सर्विसेज को इंटरनेट की मदद से, और इसमें बहुत सारी बिजनेस की एक्टिविटीज़ आती हैं और टेक्नोलॉजीज़ आती हैं जो कि मदद करती हैं बिजनेसेस को और कंज्यूमर को और दूसरी एंटिटीज़ जैसे कि रिटेलर और सप्लायर को भी ये हेल्प करता है E-commerce. अब E-commerce जो है इसमें डिजिटल प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, इसमें ट्रांजैक्शन कंडक्ट करी जाती हैं, मैनेज किया जाते हैं बिजनेस की प्रोसेसेस को, और इसमें वेरियस टाइप ऑफ ट्रांजैक्शन जो है करी जाती हैं। और इसका जो बिजनेस मॉडल है वो ऐसा है कि जो रिटेल जो है इसमें सेलिंग, इसमें हम रिटेल भी सेल कर सकते हैं प्रोडक्ट को डायरेक्टली कंज्यूमर को ऑनलाइन स्टोर के थ्रू। इसमें होलसेल जो है हम बिजनेस टू बिजनेस ट्रांजैक्शन करते हैं जहाँ पे बिजनेस बाय करते हैं और सेल करते हैं बल्क में। नेक्स्ट आता है मार्केट प्लेस, तो ये प्लेटफॉर्म होते हैं जहाँ पे मल्टीपल सेलर ऑफर करते हैं अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज को, जैसे कि Amazon और ईबे। नेक्स्ट आता है डिजिटल प्रोडक्ट, तो इसमें हम सेल करते हैं डाउनलोड डाउनलोडेबल गुड्स जैसे कि ई बुक हो गए, सॉफ्टवेयर हो गए या फिर ऑनलाइन कोर्स। नेक्स्ट आता है सर्विसेज, तो इसमें हम सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं जैसे कि कंसल्टिंग, एजुकेशन या फिर एंटरटेनमेंट ऑनलाइन। अब हिस्ट्री देख लेते हैं, तो अर्ली डेवलपमेंट हुआ E-commerce का 1960 से 1970 में। तब इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज होता था। इसमें बिजनेसेस जो थे उन्होंने ईडीआई के थ्रू अपने डॉक्यूमेंट्स जैसे कि परचेज ऑर्डर और इनवॉइसेस को ऑनलाइन एक्सचेंज करना शुरू किया था, और इसी ने ही ग्राउंड वर्क रखा E-commerce का। फिर जब इंटरनेट का बर्थ हुआ 1980 से 1990 के बीच में, तो इसमें टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल आया। तो इसमें हमने एडॉप्शन एडॉप्ट किया टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल, जिसने इनेबल किया कि हम डेवलप कर सकें मॉडर्न इंटरनेट को, और इसने फैसिलिटेट किया वेबसाइट के क्रिएशन को और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को। फिर फर्स्ट ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, तो फर्स्ट ऑनलाइन ट्रांजैक्शन 1994 में हुई। ये फर्स्ट सिक्योर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन जो थी ये कंडक्ट करी गई थी नेटस्केप एसएसएल एनक्रिप्शन टेक्नोलॉजी के थ्रू, और इसकी जो ये इसने एक माइलस्टोन बना ये एक E-commerce के अंदर।
अब ग्रोथ आई E-commerce में 1990 से लेके 2000 के बीच में। इसमें लॉन्च करी गई Amazon और ईबे जैसी वेबसाइट। तो Amazon 1994 में लॉन्च हुई और ईबे 1995 में लॉन्च हुई। ये सबसे पहली मेजर E-commerce प्लेटफॉर्म थे जिन्होंने online shopping को और ऑक्शंस को बिल्कुल ही बदल दिया। नेक्स्ट आया डॉट कॉम बूम। तो इसमें जो लेट 1990s में एक सर्ज आया, एक बहुत ज़्यादा बूम आया इंटरनेट बेस्ड कंपनीज के अंदर और इन्वेस्टमेंट आई <clears throat> इन्वेस्टमेंट हुई E-commerce के अंदर। अब यहाँ पे जो डॉट कॉम बबल जो है ये 2000 के शुरुआत में ख़त्म हो गया था और इसको कंसोलिडेट कर दिया गया था 2000 के शुरुआत में। अब मॉडर्न E-commerce जो है 2000 से प्रेजेंट तक, तो ये मोबाइल कॉमर्स आ गया है अब पहला। इसमें स्मार्टफोन का बहुत ज़्यादा राइज हो रहा है और मोबाइल ऐप्स जो हैं अब ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हो गए हैं, ताकि E-commerce के और E-commerce के बहुत सारे मोबाइल प्लेटफॉर्म आ गए हैं जिन्होंने कि शॉपिंग को ऑन द गो ईजी कर दिया है। नेक्स्ट आ गए हैं सोशल कॉमर्स। तो इसमें इंटीग्रेशन किया जाता है E-commerce का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ, जैसे कि फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया। इन्होंने न्यू न्यू अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं बिजनेसेस को और ज़्यादा कस्टमर तक रीच कर पाते हैं बिजनेस सोशल मीडिया के थ्रू। नेक्स्ट आता है ओमनी चैनल रिटेलिंग। तो इसमें हम ब्लेंड लाते हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन एक्सपीरियंस का, जैसे कि click and collect off online to offline strategy, और ये बहुत ज़्यादा आजकल इम्पोर्टेंट होती जा रही है। अब एडवांटेज और डिसएडवांटेज देख लेते हैं। तो एडवांटेज है convenience, तो इसका फर्स्ट है ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबिलिटी। तो E-commerce स्टोर जो है ये round the clock twenty four hours seven days open रहते हैं और इसमें कस्टमर जो है ये अलाउ किए जाते हैं कि वो कभी भी शॉप कर सकते हैं किसी भी समय पे। नेक्स्ट आता है ईज़ ऑफ एक्सेस। तो कंज्यूमर जो होते हैं वो ब्राउज़ कर सकते हैं और परचेज़ कर सकते हैं प्रोडक्ट बिना अपने घर को घर से बाहर निकले, और ये टाइम भी बचाता है और यूज़र का एफर्ट भी बचाता है। नेक्स्ट आता है ग्लोबल रीच। तो इसमें फर्स्ट आता है मार्केट एक्सपेंशन। तो बिजनेसेस जो हैं ये बहुत ज़्यादा ग्लोबल ऑडियंस को रीच कर सकते हैं और उन मार्केट्स तक भी पहुंच सकते हैं जहां पे फिज़िकल स्टोर नहीं पहुंच सकते। नेक्स्ट आता है डाइवर्स कस्टमर बेस। तो E-commerce प्लेटफॉर्म जो होते हैं ये इनेबल करते हैं कस्टमर को कि वो एक्सेस कर सकें डिफरेंट ज्योग्राफिक लोकेशन और डेमोग्राफिक से भी E-commerce को वो एक्सेस कर सकते हैं।
नेक्स्ट आता है कॉस्ट इफेक्टिवनेस, तो इसमें आता है लोअर ओवरहेड। तो E-commerce जो है ये एलिमिनेट कर देती है कॉस्ट को जो कि ट्रेडिशनल रिटेल में होती है, जैसे कि रेंट हो गया, यूटिलिटी हो गया या फिर इन स्टोर स्टाफ। नेक्स्ट आता है स्केलेबिलिटी, तो Online business जो है इन्हें कितने ऑपरेशन के हिसाब से आसानी से स्केल किया जा सकता है, बढ़ाया जा सकता है as compare to physical store. Next आते हैं पर्सनलाइजेशन, तो इसमें फर्स्ट आता है कस्टमाइज्ड एक्सपीरियंस। तो E-commerce प्लेटफॉर्म जो है ये डेटा एनालिटिक्स का इस्तेमाल करते हैं ताकि एक पर्सनलाइज्ड रिकमेंडेशन ये प्रोवाइड करवा सकें और टारगेटेड मार्केटिंग कर सकें जो कि एनहेंस करता है शॉपिंग के एक्सपीरियंस को। नेक्स्ट आता है बिहेवियरल इंसाइट, तो बिजनेसेस जो हैं ये ट्रैक कर सकते हैं कस्टमर के बिहेवियर को और प्रेफरेंसेस को और उनके अनुसार ये ऑफर और प्रमोशन दे सकते हैं। नेक्स्ट आता है एफिशिएंट ट्रांजैक्शन, तो इसमें ये स्ट्रीमलाइन कर देते हैं प्रोसेसेस को। इसमें E-commerce प्लेटफॉर्म जो है ये ऑटोमेट कर देती है बहुत सारे एस्पेक्ट को जो कि बाइंग प्रोसेस के अंदर होते हैं, जैसे कि ऑर्डर प्रोसेसिंग, पेमेंट और इन्वेंटरी मैनेजमेंट। नेक्स्ट आता है इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट, तो इसमें हम सिक्योर पेमेंट गेटवे का इस्तेमाल करते हैं जो कि क्विक और इजी ट्रांजैक्शन हमें प्रोवाइड करवाता है। नेक्स्ट अब डिसएडवांटेज देख लेते हैं, तो पहला है सिक्योरिटी कंसर्न, तो इसमें पहला आता है cyber security risk. E commerce site जो है ये बहुत वनरेबल होती हैं डेटा ब्रीचेस के लिए, फ्रॉड के लिए और साइबर अटैक के लिए। ये रिस्क डालती हैं कस्टमर की इंफॉर्मेशन पे और फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन पे। नेक्स्ट आता है प्राइवेसी इशू, तो इसमें हैंडल किए जाते हैं सारे पर्सनल और पेमेंट का डेटा जो कि सिक्योरिटी मेजर्स के लिए और यूज़र की प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नेक्स्ट आता है lack of personal lack of personal interaction, तो इसमें फर्स्ट आता है कस्टमर सर्विस चैलेंज। तो online shopping में फेस टू फेस इंटरेक्शन बहुत कम हो पाता है जो कि अफेक्ट करता है कस्टमर की सर्विस को, और अगर कस्टमर को कोई इशू है तो उसको भी रिजॉल्व करना इतना आसान नहीं होता। नेक्स्ट आता है प्रोडक्ट इवैल्यूएशन, तो कस्टमर फिजिकली इंस्पेक्ट नहीं कर सकते हैं या फिर प्रोडक्ट को ट्राई नहीं कर सकते हैं परचेज करने से पहले, तो ये डिससेटिस्फेक्शन लाता है यूज़र के अंदर।
नेक्स्ट आता है टेक्निकल इशू। तो इसमें पहला है वेबसाइट डाउन टाइम। तो इसमें टेक्निकल ग्लिचेस आ जाते हैं, सर्वर इशू आ जाते हैं या फिर वेबसाइट क्रैश हो जाती है, जो कि शॉपिंग के एक्सपीरियंस को इम्पैक्ट करती है और ये इम्पैक्ट करती है सेल्स को। नेक्स्ट आता है कॉम्प्लेक्सिटी। तो इसमें मैनेज करना और मेंटेन करना E-commerce प्लेटफॉर्म को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है, जो कि रेगुलर अपडेट्स इसके लिए चाहिए होते हैं और इसके लिए टेक्निकल सपोर्ट की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट आता है कंपटीशन। तो फर्स्ट आता है इसमें मार्केट सैचुरेशन। हम इसमें इसमें बहुत लो बैरियर होता है E-commerce के अंदर एंट्री का, तो इसकी वजह से ये E-commerce के अंदर बहुत ज़्यादा कंपटीशन होता है। तो इसकी वजह से बिजनेसेस जो को बहुत चैलेंजिंग, बहुत बिजनेसेस के लिए बहुत चैलेंजिंग हो जाता है अलग अपना यूनिक पर्सपेक्टिव रखना। नेक्स्ट आता है प्राइस प्रेशर। तो प्राइस का कंपैरिजन किया जाता है टूल्स के द्वारा और कंपटीशन जो होता है ये प्रेशर लाता है प्राइस के ऊपर और मार्जिन जो होते हैं वो बहुत कम रह जाते हैं प्राइसिंग स्ट्रेटजीज की वजह से। नेक्स्ट आता है लॉजिस्टिक्स एंड फुलफिलमेंट। तो इसमें फर्स्ट आता है शिपिंग कॉस्ट। इसमें हम मैनेज करते हैं शिपिंग को और हैंडलिंग कर हैंडल करते हैं हम लॉजिस्टिक्स को, जो कि कॉस्टली होता है और इसमें इंटरनेशनल बॉर्डर्स इंटरनेशनल ऑर्डर तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली होते हैं। नेक्स्ट आता है रिटर्न एंड एक्सचेंज। तो इसमें जो रिटर्न्स होते हैं उन्हें हमें हैंडल करना होता है और एक्सचेंज जो होते हैं उन्हें भी हैंडल करना पड़ता है, जो कि बहुत बार कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं और कॉस्टली होते हैं as compare to physical retail. अब समरी में देख लेते हैं। तो E-commerce ने रेवोल्यूशनाइज कर दिया है कि बिजनेसेस की तरीके को, कंज्यूमर के इंटरेक्शन को, और इनने ऑफर करता है ये बहुत सारे बेनिफिट, जैसे कि convenience हो गया, ग्लोबल रीच हो गया, cost-effectiveness हो गया। मगर ये कुछ चैलेंजेस भी प्लेस करता है हमारे सामने, जैसे कि सिक्योरिटी हो गया, कस्टमर सर्विस हो गया और कंपटीशन। अब E-commerce को हमें समझना चाहिए और इसके आस्पेक्ट हम समझ के हमारा बिजनेस जो है इन E-commerce का फ़ायदा उठा सकता है इफ़ेक्टिवली और हम एड्रेस कर सकते हैं पोटेंशियल ड्रॉबैक को भी।